नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है अपने YouTube channel Roop Chandra tricky GS Guru में। बहुत बहुत स्वागत एवं अभिनंदन है भाइयों एवं बहनों। आज की जो हमारी टॉपिक रहेगी वो जो है हिंदी के संबंधित रहेगा और टॉप अस्सी क्वेश्चन हम लोग लेके चलेंगे जो वेरी इंपॉर्टेंस रहेगा। तो हम लोग देखेंगे, पहला क्वेश्चन है कि किस युग को आधुनिक हिंदी कविता का सिंहद्वार कहा जाता है, यानी जो है किस युग को आधुनिक हिंदी कविता का सिंहद्वार कहा जाता है, तो भूतेंद्र भारतेंदु युग को। किसको? भारतेंदु युग को जो है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग कि द्विवेदी युग के प्रवर्तक कौन थे। यहाँ पूछ रहा है क्वेश्चन नंबर दो है कि द्विवेदी युग के प्रवर्तक कौन थे, तो हम लोग जानते हैं भैया महावीर प्रसाद द्विवेदी। द्विवेदी युग के प्रवर्तक थे महावीर प्रसाद द्विवेदी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग, क्वेश्चन नंबर थ्री है कि हिंदी का पहला सामाजिक उपन्यास कौन सा माना जाता है, यानी जो है हिंदी का कौन सा माना जाता है, यानी हिंदी का पहला सामाजिक उपन्यास, तो ये जो है भागवती, भागवती माना जाता है, यानी हिंदी का पहला सामाजिक उपन्यास भागवती माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग, क्वेश्चन नंबर फोर कि उन्नीस सौ पचास से पहले हिंदी कविता किस कविता के रूप में जानी जाती थी, यानी जो है उन्नीस सौ पचास से पहले हिंदी कविता किस कविता के रूप में मानी जाती थी, तो प्रयोगवादी, प्रयोगवादी कविता के रूप में मानी जाती थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग, <clears throat> question number five है कि ब्रज भाषा के सर्वोत्तम कवि कौन है, यानी जो है ब्रज भाषा के सर्वोत्तम कवि किसे माना जाता है, किसे माना जाता है, सूरदास को माना जाता है, यानी ब्रज भाषा का सर्वोत्तम कवि सूरदास को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि आदिकाल के बाद हिंदी में किस साहित्य का उदय हुआ, यानी जो है आदिकाल के बाद हिंदी साहित्य में किस युग का उदय हुआ, तो भक्ति साहित्य का उदय हुआ। किसका? भक्ति साहित्य का उदय हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग कि निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि कौन है, यानी जो है निर्गुण भक्ति काव्य के प्रमुख कवि कबीरदास को माना जाता है। किसको माना जाता है? कबीरदास को माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि किस काल को स्वर्ण काल कहा जाता है, तो हम लोग जानते हैं भक्ति काल को, भक्ति काल को स्वर्ण काल के रूप में हम लोग जानते हैं। तो इतनी जानकारी हम लोग को होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर जो है नाइन है कि हिंदी का आदि कवि किसे माना जाता है, तो हम लोग जानते हैं हिंदी का आदि कवि स्वयं स्वयंभू को माना जाता है। किसको माना जाता है? स्वयंभू को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर टेन है आधुनिक काल का समय कब से कब माना जाता है। ये भैया जो है आधुनिक काल का समय जो है उन्नीस सौ से अब तक, यानी जो है वर्तमान तक, उन्नीस सौ से अब तक माना जाता है। आधुनिक काल का जो समय है उन्नीस सौ से लेकर जो है अब तक माना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी जयशंकर प्रसाद की सर्वश्रेष्ठ रचना कौन सी है। हम लोग जानते हैं जयशंकर प्रसाद की सर्वश्रेष्ठ रचना कामायनी है, कामायनी।
कौन सी है? कामायनी। जयशंकर प्रसाद की जो सर्वश्रेष्ठ जो है रचना कामायनी मानी जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, बिहारी ने क्या लिखे हैं? पूछ रहा है कि बिहारी ने क्या लिखे हैं, तो हम लोग जानते हैं बिहारी ने दोहे लिखे हैं। क्या लिखे हैं? दोहे। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तेरह है कि कबीर किसके शिष्य थे? तो जो है कबीर जो है, कबीर जो है रामानंद के शिष्य थे। कबीर, कबीर, कबीर किसके शिष्य थे? रामानंद के। तो कबीर को हम रब यहाँ बना लेंगे तो यहाँ चलाएगा रामानंद। यही जो है कबीरा, यानी कबीर शिष्य कौन थे? रामानंद थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग कि चप्पू किसे कहा जाता है? चप्पू, चप्पू तो हम लोग जानते हैं गद्य और पद्य के मिश्रित रचनाओं को हम लोग चप्पू कहा जाता है। यही जो है गद्य, गद्य और प्लस पद्य, गद्य और पद्य के मिश्रित रचनाओं को हम लोग क्या कहते हैं भैया? चप्पू के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें, क्वेश्चन नंबर सोलह है कि कलाधर उपनाम से कविता कौन से कवि लिखते थे? यानी जो है कलाधर उपनाम से कविता कौन से कवि लिखते थे? तो जयशंकर प्रसाद लिखते थे। कौन? जयशंकर प्रसाद। नेक्स्ट है कि रसनिधि किस कवि का उपनाम है? चलिए बताइए कि रसनिधि किस कवि का उपनाम है? तो जो है पृथ्वी सिंह, पृथ्वी सिंह का उपनाम है। अगला है बहुत इंपॉर्टेंस कि प्रेमचंद्र के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? यही जो है प्रेमचंद के अधूरे उपन्यास का नाम मंगलसूत्र है। यही जो है मंगलसूत्र कब बना जाता है? यानी प्रेम में, प्रेम के चंद के अधूरे उपन्यास का नाम क्या है? मंगलसूत्र है। तो बहुत इंपॉर्टेंस है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे भाई हम लोग। <clears throat> क्वेश्चन नंबर उन्नीस है कि हिंदी का सर्वाधिक नाटककार कौन है? यानी हिंदी का सर्वाधिक नाटककार कौन है? तो जयशंकर प्रसाद जी हैं। नेक्स्ट है कि तुलसी की रामचरितमानस में कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है? यानी जो है तुलसी की रामचरितमानस में कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है? तो अवधी भाषा का प्रयोग किया गया है। किस भाषा का? अवधी भाषा का। बहुत बार परीक्षाओं में पूछा जाता है कि तुलसी की रामचरितमानस में कौन सी भाषा का प्रयोग किया गया है भैया? तो जो है अवधी भाषा का प्रयोग किया गया है। अगला क्वेश्चन है कि एकांकी के जन्मदाता कौन है? हम लोग जानते हैं कि एकांकी के जन्मदाता जो है धर्मवीर भारती को माना जाता है। किसको? धर्मवीर भारती को माना जाता है। अंधा युग किसने लिखा है? धर्म भारती ने ही लिखा है। नेक्स्ट है कि मीराबाई ने किस भाव से किसकी उपासना की थी? यही जो है मीराबाई ने किस भाव से किसकी उपासना की थी? तो मधुर भाव से, मधुर भाव से जो है कृष्ण की जो है क्या की थी? उपासना की। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग, क्वेश्चन नंबर तेईस है कि रामचरितमानस का प्रधान रस क्या है? यही जो है रामचरितमानस का प्रधान रस जो है शांत रस को माना जाता है। रामचरित का जो प्रधान रस है वो है शांत रस। नेक्स्ट है कि सबसे पहले अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? सबसे पहले अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? तो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने लिखी। सबसे पहले अपनी आत्मकथा हिंदी में किसने लिखी? डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद।
नेक्स्ट है कि हिंदी कविता का पहला महाकाव्य कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि हिंदी कविता का पहला महाकाव्य कौन सा है? तो ये भैया है पृथ्वीराज रासो। पृथ्वीराज रासो किसने लिखा है? चंदर बरदाई ने लिखा है। पृथ्वी से हम लोग क्या देखते हैं? पृथ्वी से हम लोग जो है चंद्रमा को देखते हैं। ये ट्रिक है। पृथ्वी से हम लोग क्या देखते हैं? ये मान लीजिए पृथ्वी है भैया, पृथ्वी से हम लोग क्या देखते हैं? चंद्रमा को देखते हैं। तो पृथ्वी से हो जाएगा पृथ्वीराज रासो और चंद्रमा से हो जाएगा चंदर बरदाई। यही जो है पृथ्वीराज रासो के रचनाकार कौन है? चंदर बरदाई। नेक्स्ट है कि हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम क्या है? तो हिंदी के सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम है उदंड मार्तंड। उदंड मार्तंड हिंदी का सर्वप्रथम प्रकाशित पत्र का नाम है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है कि हिंदी साहित्य का प्रथम कहानी है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी जिसका नाम है इंदुमती। क्या नाम है? इंदुमती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग कि आंचलिक रचनाएं किससे संबंधित होती हैं? आंचलिक रचनाएं ये जो है क्षेत्र विशेष से संबंधित होती हैं। जो आंचलिक रचनाएं होती हैं वो क्षेत्र विशेष से संबंधित होती हैं। नेक्स्ट है कि पृथ्वीराज रासो किस काल की रचना है? पृथ्वीराज रासो ये जो है आदिकाल की रचना है। किससे संबंधित है? किस काल से? आदिकाल से संबंधित है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीस है कि हिंदी गद्य का जन्मदाता किसको माना जाता है? तो हिंदी गद्य का जन्मदाता भैया हम लोग भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को कहते हैं, मानते हैं। किसको? भारतेंदु हरिश्चंद्र जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग, क्वेश्चन नंबर इकतीस है कि कवि कालिदास की अभिज्ञान शकुंतलम का हिंदी अनुवाद किसने किया था? बहुत वेरी इंपॉर्टेंट कि कवि कालिदास की अभिज्ञान शकुंतलम का हिंदी अनुवाद किया था राजा लक्ष्मण सिंह ने। राजा लक्ष्मण सिंह ने जो है हिंदी में अनुवाद किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि पद्य साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है? तो पास है पद्य, पास है पंद्रह। पद्य साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है? पंद्रह भागों भाग में बांटा गया है। अगला क्वेश्चन है कि कवि नरेंद्र शर्मा ने राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के निधन से प्रभावित होकर कौन सी रचना की थी? ये जो है कवि जो नरेंद्र शर्मा ने जो है राष्ट्रपिता महात्मा गांधी के निधन से प्रभावित होकर कौन सी रचना की थी? तो रक्त चंदन की रचना की थी। किसकी? रक्त चंदन की रचना की थी। नेक्स्ट है कि नाट्य शास्त्रों द्वारा अमान्य रस कौन सा है? यानी जो है नाट्य शास्त्रकारों द्वारा किसको अमान्य घोषित किया गया, किस रस को? तो जो है विभत्स रस को जो है अमान्य घोषित कर दिया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग भाई, क्वेश्चन नंबर पैंतीस है कि काव्य शास्त्र का प्राचीनतम नाम क्या था? तो काव्य शास्त्र का प्राचीनतम नाम था अलंकार शास्त्र। क्या था? अलंकार शास्त्र। Next question, question number thirty six है कि रीत संप्रदाय के संस्थापक कौन थे? यानी जो है रीत संप्रदाय के संस्थापक थे आचार्य वामन। कौन थे भैया? आचार्य वामन थे। नेक्स्ट है कि हिंदी में काव्य शास्त्र के प्रथम आचार्य किसे माना जाता है? हिंदी काव्य शास्त्र का प्रथम आचार्य किसे माना जाता है? तो केशव दास को माना जाता है। किसको माना जाता है? केशव दास को। नेक्स्ट है कि साहित्य शब्द किस किस शब्द से बना है? तो साहित्य शब्द जो है सहित, सहित शब्द से बना है। किससे बना है भैया? सहित शब्द से बना है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग, क्वेश्चन नंबर उनतालीस है कि हिंदी साहित्य में जीवनी साहित्य का प्रारंभ कौन से युग में हुआ? हिंदी साहित्य में जीवनी साहित्य का प्रारंभ बताओ, हिंदी साहित्य में जीवनी साहित्य का प्रारंभ कौन से युग में हुआ? तो भारतेंदु युग में हुआ। नेक्स्ट है कि हिंदी भाषा और साहित्य के लेखक कौन है? हिंदी भाषा और साहित्य के लेखक हम लोग जानते हैं सात से साहित्य, सात से श्याम सुंदर दास। हिंदी भाषा और साहित्य के लेखक श्याम सुंदर दास को माना जाता है। नेक्स्ट है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है, या किसने कहा है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है? इसे जो है अरस्तु ने कहा है कि मनुष्य एक सामाजिक प्राणी है। किसने कहा है? अरस्तु ने कहा है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर बयालीस है कि भाषा किसे कहते हैं? तो मनुष्य अपने मानसिक विचारों की अभिव्यक्ति के लिए जिस माध्यम का प्रयोग करता है उसे हम लोग क्या कहते हैं भैया? उसे भाषा कहते हैं। मनुष्य अपने मानसिक विचारों की अभिव्यक्ति के लिए जिस माध्यम का प्रयोग करता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग भाषा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलेंगे हम लोग। क्वेश्चन नंबर जो है तिरालीस है कि भाषा शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो हम लोग जानते हैं भाषा शब्द की उत्पत्ति संस्कृत के भास धात से हुई है। कहाँ से? भास धात से हुई है। भाषा शब्द की उत्पत्ति जो है संस्कृत भाषा के भास धात से हुई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर चौवालीस है कि समान शब्दों में हम भाषा को किस तरह से प्रयुक्त करेंगे? पूछ रहा है कि समान शब्दों में हम भाषा को किस तरह से व्यक्त करेंगे। तो भैया भाषा वह साधन है जिसके द्वारा मनुष्य अपने भावों या विचारों को बोलकर या लिखकर दूसरों तक पहुंचाता है, उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे हम लोग समान शब्दों में भाषा का जो है प्रयोग कहते हैं। नेक्स्ट है कि जो है भाषा को मोटे रूप में कितने भागों में बांटा गया है? तो भैया भाषा को मोटे रूप में दो भागों में बांटा गया है। कौन कौन? एक लिखित भाषा, एक मौखिक भाषा। लिखित भाषा किसे कहते हैं? जो लिख कर जो है लिखा जाता है उसे लिखित भाषा, जो बोल कर बोला जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं? उसे जो है भैया हम लोग मौखिक भाषा कहते हैं। तो इतनी जानकारी हम लोग को होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग, क्वेश्चन नंबर जो है छियालीस है कि जो है हिंदी भाषा का संबंध किस लिपि से है? तो हम लोग जानते हैं हिंदी भाषा संबंध देवनागरी लिपि से है। देवनागरी लिपि किसे कहते हैं? देवता, देवताओं द्वारा लिखी गई लिपि को हम लोग क्या कहते हैं? देव, देवनागरी लिपि कहते हैं। तो हिंदी, हिंदी भाषा का संबंध किस लिपि से है? तो है देवनागरी लिपि से है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर जो है अगला क्वेश्चन देखें हम लोग कि बोलने वाली, क्वेश्चन नंबर सैंतालीस है, बोलने वाली, बोलने वालों की संख्या की दृष्टि से हिंदी का विश्व में कौन सा स्थान है? यही बोलने वालों की संख्या की दृष्टि से हिंदी का विश्व में जो है पहला तीसरा स्थान है। पहला स्थान किसका है? पहला स्थान है मंदारिन का। इसका स्थान है मंदारिन। दूसरा स्थान किसका? अंग्रेजी का। तीसरा नंबर किसका है? हिंदी का है। नेक्स्ट है कि सूरदास के काव्य किस भाषा में है? तो सूरदास के जो है जो काव्य है वो ब्रज भाषा में लिखे गए हैं। किस भाषा में? जो है ब्रज भाषा में। और सूरदास के गुरु नाम क्या था भैया? तो सूरदास गुरु का नाम था वल्लभाचार्य। इतना भी जानकारी हम लोग को। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर जो है उनचास है कि संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया कि संघ की राजभाषा हिंदी और लिपि जो है देवनागरी होगी? इस अनुच्छेद में कहा गया भैया? तो ये जो है अनुच्छेद तीन सौ तैंतालीस में कहा गया है कि संघ की राजभाषा हिंदी होगी और लिपि क्या होगी? देवनागरी लिपि होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग, क्वेश्चन नंबर पचास है कि हिंदी शब्द की उत्पत्ति कहाँ से हुई है? तो हम लोग जानते हैं हिंदी शब्द की जो व्युत्पत्ति है वो सिंधु से हुई है। कहाँ से? सिंधु से। नेक्स्ट है कि वर्तमान हिंदी का परिचित रूप कौन सा है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन कि वर्तमान हिंदी का परिचित रूप कौन सा है? ये जो है खड़ी बोली है। कौन सा है? खड़ी बोली भैया। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर जो है बावन है कि जिन ध्वनियों के संयोग से शब्दों का निर्माण होता है उन्हें क्या कहते हैं? ये ये जिन ध्वनियों के संयोग से शब्दों का निर्माण होता है उन्हें हम लोग वर्ण कहते हैं। क्या कहते हैं? वर्ण कहते हैं। अगला क्वेश्चन है कि स्वरों की संख्या कितनी मानी गई है? तो स्वरों की संख्या जो है ग्यारह मानी गई है। कितनी? ग्यारह। नेक्स्ट है कि मा कि हिंदी मानक वर्ण में कुल कितने वर्ण होते हैं? नहीं, हिंदी मानक वर्ण में कुल कितने वर्ण होते हैं? तो बावन होते हैं। कितने? बावन होते हैं। नेक्स्ट है कि अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी भैया? तो अंतस्थ व्यंजनों की संख्या जो है कितनी मानी गई है? चार मानी गई है। कितनी? चार। कौन कौन से हैं? या, या, रा, ला, वा। या, रा, लावा। ऐसे याद करो, या, रा, लावा। कैसे याद करेंगे? मुंह बांध के, या, रा, लावा, या, रा, लावा। तो अंतस्थ व्यंजनों की संख्या कितनी है? चार है। या, रा, लावा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे जो बहुत इंपॉर्टेंस है, क्वेश्चन नंबर छप्पन कि हिंदी वर्णमाला को कितने भागों में विभक्त किया गया है? यानी हिंदी वर्णमाला को कितने भागों में विभक्त किया गया है? तो दो भागों में विभक्त किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदी वर्णमाला में स्पष्ट व्यंजनों की संख्या कितनी है? हिंदी वर्णमाला में स्पष्ट व्यंजनों की संख्या भैया जो है पच्चीस है। कितनी मानी गई है? पच्चीस मानी गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर फिफ्टी एट है कि मात्रा के आधार पर हिंदी स्वरों के दो भेद कौन से हैं? यानी मात्रा के आधार पर हिंदी स्वरों के दो भेद कौन सा है? तो दो भेद हुए हैं, एक ह्रस्व है, एक दीर्घ है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर उनसठ है कि छा वर्ण किसके योग से बना है? बहुत बार परीक्षाओं में पूछा गया है, अब की बार बीएड में पूछा गया था। दोस्तों यदि आपको नौकरी करना है, यदि आपको पढ़ना है तो आप समय देख के ना पढ़िए, आप क्वेश्चन को जितने ही हल करोगे, जितने जबरदस्त प्रैक्टिस रहेगी उतनी जल्दी आप सर्विस पाओगे। तो हम लोग देखते हैं जो छा वर्ण किसके योग से बना है, ये बीएड में पूछा गया था। तो छा वर्ण जो है आधा का और जो है ये जो है सा, ये पेट कीड़ा जो सा है इससे मिलकर बना है। क्या बना है? छा बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर साठ है कि हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या कितनी होती है? तो हिंदी वर्णमाला में व्यंजनों की संख्या तो होती है तैंतीस। नेक्स्ट है कि सूरदास का काव्य किस भाषा में है? तो सूरदास का काव्य जो है ब्रज भाषा में लिखा गया है। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर बासठ कि हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग की स्थापना कब हुई थी? तो हिंदी साहित्य सम्मेलन प्रयाग की स्थापना जो है उन्नीस सौ दस ईस्वी में हुई थी। कब हुई थी? उन्नीस सौ दस ईस्वी में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग कि संविधान की आठवीं अनुसूची में उल्लिखित भारतीय भाषाओं की संख्या कितनी है? तो हम लोग जानते हैं कि संविधान के आठवीं अनुसूची में, आठवीं अनुसूची किस संबंधित है? भाषा संबंधित है। और कितनी भाषाओं को उल्लेख किया गया भैया? जो है बाईस भाषाओं का जो है उल्लेख किया गया है। और तेईसवीं भाषा जो है भोजपुरी जो है शामिल करने का अभी जो है चर्चाएं चल रही है।
नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर जो है चौंसठ है कि हिंदी की विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? ये जो हिंदी के विशिष्ट बोली ब्रज भाषा किस रूप में सबसे अधिक प्रसिद्ध है? तो जो है काव्य भाषा में सबसे ज़्यादा प्रसिद्ध है। नेक्स्ट है कि देवनागरी लिपि किस लिपि का विकसित रूप है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर पैंसठ है कि देवनागरी लिपि किस लिपि का विकसित रूप है? तो ये जो है ब्राह्मी लिपि का विकसित रूप है। नेक्स्ट है कि रामायण महाभारत आदि ग्रंथ कौन सी भाषा में लिखे गए हैं? रामायण महाभारत आदि ग्रंथ कौन सी भाषा में लिखे गए हैं? तो ये भैया जो है आर्य भाषा में लिखे गए हैं। नेक्स्ट है कि विद्यापति की प्रसिद्ध रचना पदावली किस भाषा में लिखी गई है? ये जो है विद्यापति की प्रसिद्ध रचना पदावली किस भाषा में लिखी गई है? तो ये जो है मैथिली भाषा में लिखी गई है। किस भाषा में? मैथिली भाषा में। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर जो है भारत अड़सठ है कि भारत में हिंदी का संवैधानिक रूप है। वो चलिए बताइए, भारत में हिंदी का संवैधानिक रूप क्या है? तो राजभाषा है। क्या है? राजभाषा। नेक्स्ट है कि जाटू किस किस बोली का उपनाम है? जाटू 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 किस किस बोली का उपनाम है? तो जो है बांगरू, बांगरू का जो है उपनाम है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर सत्तर है कि एक मनई के दुई बेटवे रहीन या अवतरण हिंदी की किस बोली में है? यानी एक मनई के दुई बेटवन रहीन या अवतरण हिंदी के किस बोली में है? बहुत बढ़िया शब्द है ये, जो है भोजपुरी से संबंधित है भैया, भोजपुरी से। नेक्स्ट है कि हिंदी का पहला नाटक है, तो हिंदी का पहला नाटक क्या है? नहुस। नहुस जो है हिंदी का पहला नाटक है। नेक्स्ट है कि कबीर की भाषा थी, तो कबीर की भाषा बहुत इंपॉर्टेंट, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि जो है कबीर की भाषा क्या थी? सुधुक्कड़ी, सुधुक्कड़ी, सुधुक्कड़ी जो है कबीर की भाषा क्या थी? सुधुक्कड़ी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखें हम लोग, क्वेश्चन नंबर कबीरदास की भाषा क्या थी? अभी हमने चर्चा की, सुधुक्कड़ी थी। नेक्स्ट है कि कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? ये इंपॉर्टेंस होता है, कलम का जादूगर तो राम वृक्ष बेनीपुरी को हम लोग कलम का जादूगर कहते हैं। कैसे याद करें, थोड़ा टिक बनाए। जो कलम हम लोग कहाँ से प्राप्त करते हैं? कलम कहाँ से बनती है भैया? वृक्ष से बनती है। कलम कहाँ से बनती है? वृक्ष से बनती है। तो कलम का जादूगर किसे कहा जाता है? तो वृक्ष से क्या, वृक्ष हो जाएगा राम वृक्ष बेनीपुरी। अरे यार कलम किससे बनती है? वृक्ष से बनती है, कोई वृक्ष हो बनती है, कलम वृक्ष से ही बनती है। नेक्स्ट है कि प्रगतिवाद उपयोगितावाद का दूसरा नाम क्या है? यह कथन किसका है? यानी प्रगतिवाद उपयोगितावाद का दूसरा नाम है, यह कथन किसका है? तो यह राम, यह कथन रामविलास शर्मा जी का है। किसका है? रामविलास। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, क्वेश्चन नंबर जो है कुछ पचहत्तर है कि रामचरितमानस में कुल कितने कांड हैं? तो रामचरितमानस में जो है कुल सात कांड है। कितने कांड है? कुल जो है सात कांड है। नेक्स्ट है कि हिंदी साहित्य के इतिहास के रचयिता कौन है? हिंदी साहित्य के इतिहास के रचयिता कौन है? तो आचार्य रामचंद्र शुक्ल है। नेक्स्ट है कि गीत गोविंद किस भाषा में है? तो गीत गोविंद किसने लिखा है? गीत गोविंद भैया, गीत गोविंद जो है जयदेव ने लिखा है। किसने लिखा है? जयदेव ने लिखा है। अब पूछ रहा है गीत गोविंद किस भाषा में है? तो संस्कृत भाषा में है।
नेक्स्ट है कि लोकनायक किसे कहा जाता है? लोकनायक किसे कहा जाता है? किस कवि को? जो है तुलसीदास जी को। तुलसीदास तुलसीदास जी को हम लोग लोकनायक। आज का टॉपिक का जो है लास्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग कि लोकनायक किसको कहा जाता है? तुलसीदास जी को भी चर्चा की है। इंद्रपति किसे कहा जाता है? तो इंद्रपति जो है विष्णु भगवान को कहा जाता है। लास्ट क्वेश्चन देखेंगे हम लोग, पंचतंत्र क्या है? तो पंचतंत्र एक जो है कहानी संग्रह है। और पंचतंत्र किसने लिखा है? विष्णु शर्मा। विष्णु शर्मा ने जो है पंचतंत्र की रचना जो है किसने की है? विष्णु शर्मा ने की है। तो यही तो है दोस्तों, वीडियो हमारा इन होता है। अगर वीडियो आपको पसंद हो तो लाइक कर देना यार, एक सब्सक्राइब कर दो। वीडियो देखने के लिए हमारे भाई बहनों को बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।